हेलो दोस्तों स्वागत है आपका जहे स्मोची व्लोग्स में और जिस तरीके से हम इस चैनल पर नवनात महादेव की सिरीज चलाये हुए है जहाँ पर दोस्तों मैंने एक से दो भाग जागनात महादेव सारे जो लिंक्स है मैंने डिस्टेशन में दे दिये है अगर अभी त करने हैं हम सित्थास खाल महादेव की सब्करने करने वाले तो दोस्तों अभी हम जील के पास पहुंच चुके है जो सिधनात महादेव मंदीर के बरुबर पास में है और दोस्तों बारिस के मोसम के कारण देखे काफी हरी भरी सी हमें जो है जील देखने को मिल रही है दोस्तों इस जील का नजारा देखने के साथ में आपको बता दू कि नवनात महादेव की स्थापना कैसे हुई थी तो दोस्तों नवनात महादेव की स्थापना उस वक्त हुई थी जब विश्वामित्री रुसी बरोडा क्षेत्र के अंदर जो है तब कर रहे थे तभी उनके द्वारा यानि कि विश्वामित्री रुसी के द्वारा नवनात महादेव की स्थापन उनको उस नाथ समुदाय के साधू ने आसीरवाद दिया आप कह सकते हो के आदेश दिया एक तरीके से तो सर सायजी राव गायकवाड ने उनकी बातों को सर आखो पर लिया और दोस्तो उन्होंने इन नवनाथ महादेव का जिर्ण उद्धर किया जिससे कि दोस्तो आज हमार तक यानि कि हम इस पेड़ी में भी जो है नवनाथ महादेव के दर्शन कर पा रहे है तो दोस्तों वो सर सायजी राव गायकवाड की देन है साथ में दोस्तों आपको बताना चाहोगा कि दोस्तों 1850 से लेकर 1875 की साल तक जो है सर सायजी राव गायकवाड इन मंदीरों के जिरनों उद्धार करते रहे और काफी बढ़िया से उन्होंने इस मंदीरों के विकास के लिए जो है बन पड़े ऐसे सारे ही काम उन्होंने किये तो दोस्तों ऐसे बहुत ही बढ़िया और सुप्रसीद नवनाथ महादेव में से एक सिद्धनाथ महादेव के आज हम कीए है हो सकता है मैं आई बटन में भी आपको डिसकि जो है लिंक दे दूंगा तो जरूर से नवनाथ महादेव के दर्शन कीजिएगा जिससे की दोस्तों सरावण महिने में अब जो है बहुती बड़े से घर पर बैठे हुए नवनात महादेव के दर्शन कर सकते। प्योद इकारां सारी मुटिया इहांत रखी गई है। इकारां सारी मुटिया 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 इकारां सारी मु झाल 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 झाल